पीएम किसान योजना की किस्त जारी अगर नहीं आये खाते में पैसे तो क्या करें? EKYC की पूरी जानकारी देश के किसानों के लिए एक बड़ी खबर है लाभार्थी किसानों को पीएम किसान सम्मान निधी योजना की बारिवी किस्त जारी कर दी गई है प्रदानमंत्री किसान सम्मान निधी योजना के तहट मिलने वाले 2000 रुपई की किस्त का लाभार्थी किसानों को बेसबरी से इंतजार था पीएम मोदी ने दिल्ली में कारिकरम के दौरान पीएम किसान योजना की बारिवी किस्त जारी की बताती कि इन सरकार ने दिवाली से पहले ही करोणों किसानों के खाते में सम्मान निधी योजना की बारवी किस्त के पैसे ट्रांसपर करने का फैसला किया था बताती इस बार कई ऐसे किसान हैं जिनके खाते में बारवी किस्त के पैसे नहीं भीज जाएंगे जानकारी के मताबिक EKYC नहीं कराने वाले किसान और अपात्र किसानों का लाभार्थी सूची से नाम कट सकता है अगर आप भी 2000 रुपे की किस्त का इंतजार कर रहे हैं तो PMकिसान पॉर्टल PMकिसान.gov.in पर जाकर लाभार्थी लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं खाते में पैसे पाने के लिए EKYC ऐसे करें EKYC करने के लिए सबसे पहले आपको ओफिशिल वेबसाइट PMकिसान.gov.in पर जाना होगा यहां आपको राइट साइट पर सबसे उपर कोने में EKYC का ओप्शन दिखाई देगा आपको इस EKYC पर क्लिक करना है अब आपको अपना आधार नमबर एंटर करना है इसके बाद आपको इमेज कोड इंटर करके बटन पर क्लिक करना है अब आपको अपना मोबाइल नमबर इंटर करना है और OTP फिल करना है इसके बाद में अगर आपकी सारी डिटेल्स पूरी तरीके से वैलिड होगी तो आपका EKYC का प्रोसेस पूरा हो जाएगा अगर आपका प्रोसेस ठीक नहीं हुआ तो इन्वैलिड लिखा हुआ आ जाएगा इसके लिए आप आधार सिवा केंदर जाकर ठीक करा सकते है इस हेल्प लाइन नमबर पर करें संपर्थ बारवी किस्त को लेकर आपके मन में कुछ शंशय या शिकायत है तो आप PM किसान योजना की हल्प लाइन नमबर 155261 या 1800 15526 या फिर 01233 81092 पर संपर्थ कर सकते हैं इसके लावा इमेल आइडी PM किसान ict at the rate gov.in पर आप अपनी शिकायत मेल भी कर सकते हैं किसान सम्मान निधी यानि PM किसान योजना के तहर प्रथानमंतरी मोदी 16,000 करोड रुपए की बारिवी किस जारी कर दी PM किसान योजना के तहट पात्र भूमी धारत किसान परिवारों को हर साल 6,000 रुपए का वित्तिय लाव मिलता है इस स्कीम के लाव हर्थियों के खाते में हर 4 महिने में 2,000 रुपए की 3 किस ट्रांसवर की जाती है प्रधान मंतरी नरेन मोदी ने 31 मई 2022 को PM किसान योजना की एक 11 वी किस्त जारी की थी